आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है, केशिका गुच्छ कहाँ पाया जाता है? इसका प्रमुख कार्य लिखिए। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। ठीक है, तो जो केशिका गुच्छ होता है, क्या होता है? जो केशिका गुच्छ होता है उसकी जो लोकेशन होती है वह कहाँ पाया जाता है? तो वह बोमेन संपुट में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? बोमेन संपुट में पाया जाता है। ठीक है, इसमें क्या होता है? यह बोमेन संपुट में पाया जाता है और जो केशिका गुच्छ रहती है उसकी जो धमनिका रहती है वहाँ पर क्या होता है, जो रक्त का द्रव्य स्थितिक दाब रहता है वह कितना होता है? वह 60 से 70 एम एम एच जी होता है। ठीक है, और अब हमसे पूछा गया है कि इसका जो मुख्य कार्य है वह क्या होता है? तो क्या होता है, इसका जो मुख्य कार्य है वह है परानिस्पंदन का। परानिस्पंदन का कार्य है। ठीक है, परानिस्पंदन द्वारा क्या करता है? ग्लोमेरुलर निस्पंद बनता है। क्या होता है? ग्लोमेरुलर निस्पंदन। ठीक है, परानिस्पंदन यानी कि क्या होता है कि जो ग्लोमेरुलर में क्या होती है, कोशिकाएं होती है, वह क्या कर लेती है, जो आवश्यक पदार्थ रहते हैं उनका क्या कर लेती है, अवशोषण कर लेती है। ठीक है, और इसके लिए क्या चाहिए रहती है उसको, उसको प्रवणता चाहिए रहती है। ठीक है, तो इसकी जो शुद्धता की जो प्रवणता रहती है वह कितनी रहती है, वह ट्वेंटी एम एम एच जी रहती है। ठीक है, जो ग्लोमेरुलस में जो निस्पंदन की जो परानिस्पंदन की जो प्रवणता रहती है वह। ठीक है, तो यह था हमारे प्रश्न का उत्तर। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया हो।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।